नए साल की शुरुआत हो चुकी है, ऐसे में एक तरफ ठंड कहर बरपा रहा है तो वहीं दूसरी तरफ जिसे काम है वो एक जगह से दूसरी जगह आना जाना भी कर रहे हैं। सर्दी के सितम से लोगों को परेशानी हो रही है तो वहीं दूसरी ओर कोहरे ने भी कोहराम मचा रखा है, जिस वजह से पिछले कई दिनों से इस कोहरे का असर सीधे रेलवे पर पड़ा है। कई ट्रेनों को तो पूरे तरीके से रद्द कर दिया गया है तो वहीं कई ट्रेन देरी से चल रही हैं। इस वजह से यात्री अपना टिकट कैंसिल भी कर देते हैं। लेकिन अब इस ठंडी में एक राहत भरी खबर सामने आई है। तो अगर आप सोच रहे हैं Train Late है, कोहरा ज्यादा है, ठंड बढ़ गई है, आपको अपना टिकट कैंसिल करना है और आपको रिफंड नहीं मिलेगा, तो ऐसा नहीं है। अब आपको पूरा रिफंड दिया जाएगा। अगर Train Late भी होती है तो भी आपको कई मुफ्त ऐसी सुविधाएं दी जाएंगी और साथ में रिफंड का पूरा पैसा भी, यानी कि जो टिकट का पैसा आपने दिया है वो पूरा पैसा आपके सीधे अकाउंट में आएगा। कई ऐसे नियम नए साल में रेलवे ने निकाला है जिसके बाद यात्रियों को काफी राहत मिलेगी। तो अब आपको टेंशन नहीं होगा कि अगर आप ट्रेन का टिकट कैंसिल करते हैं या फिर Train Late होती है तो आपको रिफंड नहीं मिलेगा या मिलेगा। बहुत सारे सवाल हैं जिसका जवाब आगे खबर में हम देंगे, बताएंगे आपको आगे खबर में कि, कि क्या कुछ रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने रेलवे यात्रियों के लिए बड़ी खुशखबरी दी है नए साल पर, और कैसे अब आपकी जो टिकट है, जो ट्रेन है, ट्रेन का टिकट अगर आप कैंसिल करते हैं तो पूरा पैसा आपको कैसे वापस मिलेगा। अब नमस्कार, आप जनता जंक्शन देख रहे हैं और मैं आपके साथ वंदना पांडे। अगर आप भी रेलवे से सफर करना पसंद करते हैं तो फिर ये खबर आपके लिए है। इस ठंड के मौसम में अगर आप भी कहीं जाने का प्लान बना चुके हैं तो आपके लिए भी ये खबर बेहद ही ज़रूरी है, क्योंकि जिस तरीके से ठंड बढ़ी है, कोहरे के कारण कई ट्रेनों को रद्द किया गया है, तो कई ट्रेन ऐसी भी हैं जो लेट से चल रही हैं। ऐसे में अगर आप भी आने वाले समय में सफ़र करते हैं या फिर टिकट कैंसिल करते हैं तो ये खबर आपके लिए बेहद ही ज़रूरी है। आपको बता दें कि रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव के तरफ से नए साल पर रेलवे यात्रियों को बड़ी खुशखबरी दी गई है। अश्विनी वैष्णव ने ये जानकारी साझा किया है और बताया है कि कई बार ऐसा देखा जाता है कि Train Late हो जाती है, जिस वजह से यात्रियों को अपना टिकट कैंसिल करना होता है और उनका पैसा कट जाता है। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा, अब आपका पैसा नहीं कटेगा, आपको पूरा पैसा रिफंड के रूप में वापस मिलेगा। बढ़ती ठंड की वजह से पहले ही कई ट्रेनों को रद्द कर दिया गया है। अभी जो ट्रेन चल रही है वो इतना कोहरा है कि देरी से पहुंचती है और ट्रेन के देर से चलने की वजह से सबसे ज्यादा परेशानी यात्रियों को होती है, कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है उनको। यही वजह है कि रेलवे ने इस तरह की परिस्थिति में यात्रियों को कई मुफ्त सुविधा उपलब्ध कराने का भी पूरा प्लान तैयार कर लिया है। इतना ही नहीं बल्कि अगर आपकी Train Late होती है तो आपको उसका पूरा पैसा भी वापस मिलेगा। खबर तो ये भी है कि अगर आपकी Train Late पहुंची तो आपको मुफ्त में खाना भी खिलाया जाएगा। रेलवे की तरफ से जानकारी सामने आई है, उससे पता चल रहा है कि अगर कोहरे की वजह से आपकी ट्रेन तीन घंटे या फिर उससे ज़्यादा लेट होती है और अगर आप इस दौरान टिकट कैंसिल करते हैं तो आपको पूरा रिफंड दे दिया जाएगा। कंफर्म टिकट के अलावा आरएसी वाले टिकट का भी पूरा पैसा वापस दिया जाएगा। इतना ही नहीं बल्कि रेलवे ने ये भी जानकारी दी है और बताया है कि ये फर्क नहीं पड़ता कि आपने टिकट काउंटर से कटवाया है या फिर ऑनलाइन टिकट बुक किया है, दोनों ही स्थिति में आपको आपका टिकट का पैसा वापस दिया जाएगा और वो भी पूरा पैसा। अगर आपने टिकट काउंटर से टिकट लिया है तो आपको कैश में मिलेगा पैसा, क्योंकि आपने कैश देकर टिकट लिया है उसका पूरा पैसा आपको मिलेगा। और अगर आपने ऑनलाइन टिकट कटवाया है तो ये पैसा ऑनलाइन आपको ट्रांसफर किया जाएगा। और अगर आप ट्रेन में बैठ जाते हैं और आपकी यात्रा पूरी होने से पहले ही Train Late होती है, उस स्थिति में आपको मुफ्त में खाने पीने और नाश्ते की सुविधा भी भारतीय रेलवे उपलब्ध करवा रहा है। लेकिन फिलहाल ये सुविधा कुछ ही ट्रेन में मौजूद है, धीरे-धीरे करके बाकी ट्रेनों में भी इस सुविधा को उपलब्ध कराया जाएगा ताकि यात्रियों को परेशानी ना हो। तो कुछ इस तरीके से अब आपको ये चिंता नहीं करनी है कि अगर Train Late होती है, ठंड ज़्यादा है, अगर तीन घंटे पहले आप टिकट कैंसिल करते हैं या फिर ट्रेन आपको की मंजिल पर पहुंचने से पहले ही देरी कर रही है, तो ये सारी मुफ्त सुविधाएं आपको मिलेंगी, आपको रिफंड भी मिलेगा और साथ में मुफ्त में खाना भी दिया जाएगा। बाकी इससे जुड़ी कोई नई जानकारी सामने आती है तो आप तक हम ज़रूर उसे पहुंचाएंगे। तब तक आप अपनी राय भारतीय रेलवे के द्वारा शुरू की जा रही ऐसी सुविधाओं को लेकर कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। वीडियो को शेयर कीजिए और बाकी अन्य खबरों के लिए बने रहे जनता जंक्शन के साथ। कैमरे के पीछे थे विशाल और मैं थी आपके साथ वंदना। धन्यवाद।